नमस्कार दोस्तों, स्वागत है वापस आपका चैनल पर। अब्रॉड जाना full of ambition, full of hope के साथ जुड़ा हुआ होता है। आप एक नई शुरुआत करने वाले हैं अपने दोस्तों से और अपने परिवार से अलग होकर, अलग चैलेंजेस आपको फोर्स करेंगे ग्रो कर। ये तो हुई बढ़िया बात। इस डिसीजन के साथ आती हैं काफी सारी दिक्कतें जुड़ी हुई। ये हैं वो पाँच प्रॉब्लम्स जो मैंने फेस करी थी और मैं जानता हूँ कि आप भी फेस करेंगे जब आप आएंगे अपने देश से Germany में PG करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। ये जो पार्ट है ना, ये मैं बीच में अभी डाल रहा हूँ क्योंकि ये मेरे दिमाग में आया कि मेरी पिछली वीडियो भी इसी के साथ थोड़ा इसी लाइंस पे थी। मेरी पिछली वीडियो के अंदर थोड़ा प्रोफेशनल स्टैंड पॉइंट पे था, अगर आपने वो नहीं देखी तो ये रहा वो लिंक, इसको चेकआउट जरूर करिएगा। ये पार्ट टू की तरह भी आप देख सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा पर्सनल स्टैंड पॉइंट को टच करेगी। चलिए फटाफट आगे चलते हैं। नंबर वन चैलेंज जो आप फेस करेंगे वो है दोस्तों की कमी। अब देखिए, अगर आप मेरे जैसे हैं तो मेरे सारे अच्छे फ्रेंड्स जो बने थे वो या तो स्कूल में बने थे या फिर वो कॉलेज में बने थे। इस वक्त में हमारे पास वक्त बहुत सारा होता है दोस्ती करने का, नए लोगों से मिलने का। काफ़ी सिचुएशंस होती हैं जिसमें हम नए लोगों से मिल पाते हैं, सोशलाइज कर पाते हैं, ट्राई एंड टेस्ट कर पाते हैं और फिर वो कई दोस्तियां हम साथ लेकर आगे जिंदगी भर चलते हैं। आज भी मेरे स्कूल से कई दोस्त हैं और कॉलेज से कई दोस्त हैं जिनसे मैं आज तक टच में हूँ। वन ऑफ द लंबिएस्ट दोस्तीज जो मेरे <laughs> one of the लंबिएस्ट। <laughs> Wow. But work usually सबके लिए एक अलग चैलेंज पोज करता है क्योंकि आपको वहाँ पे प्रोफेशनल होना पड़ता है। बट इंडिया में भी जब मैंने काम किया था जे आर शिप में तो अच्छी दोस्ती हो गई थी मेरी अपनी सीनियर से भी, और पार्टी करने तो नहीं जाते थे बट हाँ खाना तो साथ खा ही लेते थे, अच्छी बात परिवार की बातें भी कर लेते थे और दिवाली पे गिफ्ट भी एक्सचेंज कर लेते थे। अब आइए आप Germany में के कॉन्ट्रास्ट में Germany में तो वर्क एनवायरनमेंट और लाइफ एनवायरनमेंट, फैमिली एंड फ्रेंड्स और work are two separate domains. ये बड़ा क्लियर कट है हर जर्मन के दिमाग में जो यहाँ काम करता है कि वर्क पे नो दोस्ती, आप सिर्फ उनके लिए एक कॉलीग हैं। उनके पास एक शब्द भी है कोलेग, जो वो अधिकतर बार यूज करेंगे आपके साथ, और ऑनेस्टली मुझे वो काफी इरिटेटिंग लगता है। हंसी मजाक होगा बट डोंट एक्सपेक्ट कि आपको दिवाली पे गिफ्ट्स मिलेंगे या फिर उनके घर पे आने का इन्विटेशन मिलेगा या फिर कभी बाहर में जाने का इन्विटेशन भी मिलेगा कि चलो आओ, काम लंबा था, सर्जरी डिफिकल्ट थी, चलो एक एक बियर पीते हैं। एग्जिस्ट नहीं करता। काम करो, हंसी मजाक करो और घर निकलो। अब इसको आप यहाँ का प्रोफेशनलिज्म कह लीजिए, बट ये दिक्कत तो है। अब आपके लिए एज अ फॉरेनर जो Germany में आ रहा है बाहर से with no friends no family, इसके लिए एक, एक बड़ी पेक्यूलियर सिचुएशन है क्योंकि एक तरफ तो आपको अपने पाँव जमाने हैं वर्क पे, इंप्रेस करना है लोगों को, तो आप लंबे आवर्स वहां काम करने की कोशिश करोगे, इंप्रेस करने की कोशिश करोगे, अपना ध्यान बिल्कुल काम पे लगाने की कोशिश करोगे, which is good, but socialize कब करोगे? हैं तो हम सोशल एनिमल्स ना, चाहिए हमें एक सोशल ग्रुप, एक ट्राइब, एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स जो हमें इमोशनल सपोर्ट दे सकें, जिनके साथ हम थोड़ा हंसी मजाक कर सकें, जो शोल्डर्स पे स्ट्रेस है उसको हम फेंक सकें और थोड़ा रिलैक्स कर सकें। कब ढूंढोगे दोस्त? सुबह से शाम तक तो आप काम पर हो, हो सकता है वीकेंड्स पे भी काम पर हो। एज अ फॉरेनर आपके लिए ये सबसे पहला चैलेंज होगा विच इज, और सबसे बड़ी दिक्कत होगी विच इज नए दोस्त ढूंढना, सोशल ग्रुप बनाना। मेरे लिए भी चैलेंजिंग है, आपके लिए भी चैलेंजिंग होगा।
चैलेंज नंबर दो जो आप फेस करेंगे वो होगी फैमिली की कमी। अब ये वाला तो बड़ा ऑब्वियस है कि आप Germany आ रहे हैं, फैमिली को तो इनिशियली लेकर नहीं आ रहे, इवन दो अगर आपका प्लान है फ्यूचर में उनको लाने का, इनिशियली आप यहाँ आ रहे हैं ग्रोथ के लिए, एम्बिशन के लिए, करियर बनाने के लिए, और फैमिली आपके साथ नहीं आएगी। यहाँ आकर मालूम पड़ता है कि फैमिली का रोल आपकी लाइफ में एक्चुअली कितना बड़ा था, कि वो सिर्फ आपके फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए एग्जिस्ट नहीं करते थे, थोड़ी बहुत हंसी मजाक के लिए एग्जिस्ट नहीं करते थे, बट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते थे कोई इमोशनल सपोर्ट देने का। वो प्यार से रखा हुआ हाथ कंधे पे पापा का, वो आशीर्वाद एग्जाम से पहले माँ का, वो फ्राइडे नाइट मूवीज साथ में देखना पुरानी हिंदी की, हंसी मजाक साथ में करना, कभी मार्केट में चले जाना साथ में परिवार के गोलगप्पे और मोमोज खाने का, ये सब आप Germany में नहीं कर पाएंगे वापस से। और ये कमी मुझे बहुत खली और आपको भी खलेगी जब आप आएंगे यहाँ Germany में काम करने। प्रॉब्लम नंबर तीन जो आप फेस करेंगे वो है यहाँ का वेदर। अब Germany as a country exist करती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और इंडिया भी एग्जिस्ट करता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, बट जो डिस्टेंस है इक्वेटर से वो Germany का काफी ज्यादा है इन कंपैरिजन टू इंडिया। मतलब यहाँ पर जो winters होती हैं वो काफी एक्सट्रीम होती हैं और समर्स काफी कम वक्त के लिए आती हैं। अब आप सोचिए विंटर इतनी एक्सट्रीम्स होती हैं ना कि सिर्फ टेम्परेचर के हिसाब से जो कि जीरो के नीचे तो जाता ही जाता है, बट ऑल्सो because आपको सनलाइट नहीं देखने को मिलती। सोच के जरा देखिए कि आप छह पंद्रह पे घर से निकल रहे हैं काम के लिए, सूरज नहीं निकला हुआ, अंधेरा है। सूरज यहाँ सर्दियों में आठ बजे के करीब उदय लेता है और आप अंधेरे में काम पे जाते हैं, फिर आप काम पे बिजी हो जाते हैं, बीच में कभी काम से ध्यान हटा, विंडो के पास आपने बाहर देखा तो आपको दिखी धूप, आपको लगा अरे यार मैं तो काम पे हूँ, शाम को जाऊंगा धूप सेकने। शाम को आप काम से निकले साढ़े पांच बजे और फिर अंधेरा, क्योंकि सर्दियों में धूप और सूरज अराउंड चार बजे ढल भी जाता है। और ऐसे करते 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 आपका पूरा हफ्ता निकल गया। सच बोलूं तो मेरे साथ तो कई बार महीने निकल गए थे कि मैंने सूरज नहीं देखा था, वीकेंड पे भी काम कर रहा था या फिर वीकेंड पर बारिश हो रही थी, तो वो कमी तो बहुत ज्यादा ढलती है। अब इंडिया में जब तक था तब तक और ग्रांटेड लेता था सूरज को कि अरे यार धूप निकली हुई है, पूरा टाइम धूप ही निकली रहती है, ग्यारह महीने धूप दिख रही है। जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि सूरज जैसी चीज को भी मैं इतना मिस करूंगा मैंने कभी सोचा नहीं था, पर जब से मैं Germany आया हूँ तब से ये मुझे क्लियर है कि कितना ज्यादा मैं सूरज को लुक फॉरवर्ड करता हूँ कि वो बाहर निकले सर्दियों में। और सर्दियां की छह महीने लंबी तक होती हैं, बाहर निकल रहे हैं आप, सुबह अंधेरा है और ठंड है कड़ाके की और बारिश शुरू हो गई। मतलब ठंड ने तो एक तो जान ले ही रखी है, ऊपर से बारिश और शुरू हो गई। तो ना कि सिर्फ आपको गर्म कपड़े पहनने हैं, आपको वाटरप्रूफ कपड़े भी खरीदने हैं, वाटरप्रूफ जूते भी होने चाहिए और थिक सॉक्स भी उसके अंदर होनी चाहिए, वाटरप्रूफ जैकेट भी होनी चाहिए और तीन लेयर उसके नीचे भी पहनी होनी चाहिए, वाटरप्रूफ टोपी भी होनी चाहिए और एक मफलर भी पहना होना चाहिए। अब हाथों में भी ठंड लगेगी तो ग्लव्स भी पहने होने चाहिए। तो ये सब आपको कोई नहीं बताता <laughs> आने से पहले, और मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है आज तक, आपके लिए भी होगी जब आप आएंगे Germany में काम करने। चौथी दिक्कत, प्रॉब्लम नंबर फोर जो आपको फेस करेगी जब आप आएंगे Germany, वो है पैसे की। अब मैं डाउट करता हूँ कि पहले साल में जब आप Germany आए या फिर जब तक आपने पैसे कमाने नहीं शुरू किए कि आप इस प्रॉब्लम से ओके हो जाएंगे। मैं तो नहीं हुआ था, बड़ा नॉर्मल सा हो गया था मेरे लिए जिस वक्त से मैं Germany में आया था कि हर चीज़ जो मैं खरीदारी करने जाऊंगा, चाहे वो ग्रोसरीज हो, कपड़े हो, किसी चीज़ की टिकट लेनी हो, तो वो यूरो से रुपीज़ में तो मेरे दिमाग में कन्वर्ट हो ही जाते थे। और पैसे तो मैं यूरोज में लाया था, बट मुझे मालूम है कि कितने रुपीज लगे थे उनको यूरोज को खरीदने में। तो यहाँ पर अगर मैं पैंसठ रुपए एक केला खरीदने के लिए दे रहा हूँ, विच इज नाइन्टी सेंट्स, एक यूरो भी नहीं, के लोगों के लिए वो एक्सेप्टेबल है, बट मेरे लिए पैंसठ रुपए पांच दर्जन केले खरीद सकता था यार मैं दिल्ली में इस प्राइस में। नेवर गेट्स ओके। या फिर बस की टिकट ढाई सौ रुपये लास्ट टाइम कब दिए थे आपने? एक बस की टिकट जो चार किलोमीटर दूर आपको लेके जा रही है, यहाँ के हिसाब से वो तीन यूरो और दस सेंट का प्राइस है। और गॉड फॉरबिड आपको कभी टैक्सी लेनी पड़ गई, अरे बाप रे। आए थे मेरे माँ बाप मुझसे मिलने यहाँ पर, लगेज बहुत था हमारे पास, नौ सौ मीटर दूर है मेरा घर ट्रेन स्टेशन से, टैक्सी लेकर आए थे हम घर, बीस यूरो दिए थे मैंने। अब बीस यूरो को अगर आप ट्रांसलेट, अगर आप कन्वर्ट करेंगे रुपीज में, दर्द होता है यार। तो इस चीज़ के लिए तो जब तक आप खुद कमाना नहीं शुरू करेंगे तब तक I don't think आप ओके होंगे। एक बार आप कमाना शुरू करेंगे, आपकी डॉक्टर की सैलरी हर महीने आनी शुरू होगी, ढाई तीन हज़ार यूरो अगर आप महीने में कमा रहे हैं तो I think you'll be okay. जब तक आप अपने घर के लाए हुए यूरोज खर्च रहे हैं तब तक दर्द होता रहेगा पैसे खर्चने में, वक्त लगता है ओके होने में, यूरोज में पैसे खर्चने में, जब आप आएंगे यहाँ काम करने। पांचवी प्रॉब्लम जो आप फेस करेंगे जब आप आएंगे यहाँ Germany में, ये वो दिक्कत है जिससे मुझे नहीं लगता कि मैं जिंदगी भर अगर Germany में रहा तो मैं इससे ओके होऊंगा। पूरी दुनिया स्पेशली इंडिया मूव कर रहा है पेपरलेस इकोनॉमी की ओर। चाहे आपके मोबाइल फोन के कॉन्ट्रैक्ट हो, वर्क के कॉन्ट्रैक्ट्स हो, रेंटल अग्रीमेंट हो, इवन दो चालान हो, जो मुझे पापा ने थोड़े वक्त पहले बताया था, ट्रैफिक चालान तक पेपरलेस हो चुके हैं इंडिया में। बट Germany अभी तक होल्ड ऑन कर रहा है उस पुराने तरीके को, हर जगह पर कैश से काम लेना। आप कभी कार्निवल में चले जाओ या क्रिसमस मार्केट लगती है Germany में, वहां चले जाओ, कार्ड तो एक्सेप्ट नहीं होते, कैश से शॉपिंग होती है। आज तक कई दुकानें हैं मॉल के अंदर जो सिर्फ कैश लेती हैं, कार्ड नहीं लेती। कौन कैरी करता है यार कैश? और यही सेम लॉजिक चलता है बाकी जगह पर जहां पर आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने। पहला टेस्ट तो आपको मिल गया होगा जब आपने अप्लाई किया यहाँ पर Germany आने के लिए, और जब आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़े, translated copies, stamped copies, legalised copies, curriculum की, बर्थ सर्टिफिकेट की, वर्किंग सर्टिफिकेट, आपका मेडिकल सर्टिफिकेट, आपका लाइसेंस सर्टिफिकेट और आपकी हेल्थ सर्टिफिकेट सब लेंगे वो आपसे। और अभी तो आपसे वो ऑनलाइन भिजवा रहे हैं, जब Germany आएंगे तो आपको पेपर में भी सबमिट करने हैं, दो दो कॉपीज। मोबाइल फोन का कॉन्ट्रैक्ट लेंगे, उसके लिए आपको कई बड़, बड़ा बड़ा सा पेज मिलेगा साइन करने के लिए। बैंक अकाउंट खुलवाएंगे, उसके लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे। घर लेंगे, उसके लिए आपको बीस पेज का कॉन्ट्रैक्ट पढ़ के साइन करना है। इंश्योरेंस लेंगे तब पढ़कर उसको कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है। और वर्क कहीं पे शुरू करेंगे, आर्बाइट्सफेट्राग कहा जाता है उसको, वर्क अग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट, उसको भी बहुत बड़ा पेज और बहुत सारे क्लॉजेस के साथ आपको साइन करके वापस करना है। और एक कॉपी आपको भी मिलेगी रखने के लिए फॉर your own records. जैसे कि मैंने कहा, पूरी दुनिया मूव कर रही है पेपरलेस की तरफ और Germany अभी भी होल्ड ऑन कर रहा है कागजों को अपने पास। Can you believe it? आज तक हर दिन मेरे पास कम से कम एक या दो खत होते हैं मेरे पोस्ट बॉक्स में। खत, ईमेल नहीं, लेटर। ये रहे वो तीन लेटर्स जो अभी मैं नीचे से लेकर आया हूँ। Paper work is a huge thing. लोगों के घर में बड़े बड़े बाइंडर्स और फोल्डर्स जिसमें वो पंचिंग मशीन से उसको अटैच करके रिकॉर्ड्स के लिए रखते हैं आज तक, इवन दो उनके पास ईमेल की कॉपी आई हुई है। कोई टिकट लेकर जाता है ट्रेन में चढ़ने के लिए तो प्रिंटेड आउट कॉपी लेकर आता है। क्यूआर कोड के जमाने में प्रिंटर्स यूज होते हैं। जो ये चीज़ तो I don't think मैं कभी ओके होऊंगा। एंड I believe कि अगर आप इंडिया से आ रहे हैं या किसी भी और देश से आ रहे हैं जहाँ पर पेपर इतना डोमिनेंट नहीं है, दिक्कत होगी आपको भी मेरी तरह जब आप आएंगे Germany में काम करने।
एक चीज जरूर याद रखिएगा, you chose this, ये आपने चूज किया है कंट्री में आने। कभी भी ये दिक्कतें या कोई भी और दिक्कत आपके सामने आए, अपने आप को याद दिलाना क्यों आए हो आप इतनी दूर, क्या अचीव करना है, हेल्प करता है अपने आप को रिमाइंड कर गोल के बारे में, एम के बारे में, एम्बिशन के बारे में। दिक्कतें तो आएंगी आपको भी, मेरे को भी, सबको आती हैं यार। तो अगर आपको कोई बात करने के लिए चाहिए, कभी आप फील करें कि Germany में अरे यार बहुत अकेले हैं, दोस्त नहीं है, मेरा ईमेल एड्रेस, मेरा यूट्यूब चैनल, मेरा फेसबुक चैनल, कहीं से भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हिचकिचाइएगा नहीं रीच आउट करने के लिए। पसंद आई वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ, और कमेंट में जरूर लिखकर मुझे बताना कि आपको क्या लगता है जब आप Germany आओगे तो आपको क्या दिक्कत फेस करनी पड़ेगी। ये एक नया फॉर्मेट है जो मैंने ट्राई किया आज एक्सपेरिमेंट की तरह, जहां पर मैं प्रोसेस के बारे में बात नहीं कर रहा बट लाइफ के बारे में बात कर रहा हूँ। थोड़ा पर्सनल हो गया बट बताना अगर पसंद आई आपको ये, और क्या और बनाऊं, let me know in the comments down below. ध्यान रखिएगा अपना, अगली वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। Alles Gute.